Play store application verification problem. दोस्तों अगर आप जो है अभी play store ऐप को ओपन करते हो तो यहाँ पे लिख के आ जाता है you have set up purchase verification. अब ये क्या है दोस्तों, आप इस वीडियो में आपको बताऊंगा इसको कैसे ठीक कर सकते हो और फिर से आप जो है अपनी play store को चालू कर सकते हो, ये मैं आपको बताने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपको जो इस वीडियो को स्किप नहीं करना है। अगर आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो, सैमसंग का, रेडमी का, वीवो का, ओप्पो का, रियलमी का, नार्जो का, तो बस आपको ये प्रॉब्लम आ रही है play store से कोई भी एप्लीकेशन मतलब डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो, मतलब ये play store open ही नहीं हो रहा है, इस तरीके की हमें प्रॉब्लम आ रही है। आप भी बहुत परेशान हो गए होगे, कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए जा रही थे, अभी यहाँ पे आप आपको ये प्रॉब्लम आ गई है। अब इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, यहाँ से मैं सबसे पहले बैक कर देता हूँ। एंड देखो बैक करने के बाद आप मैं आपको यहाँ पे दो तरीके बताऊँगा। सबसे पहले इस दो तरीके को आपको फटाफट से कर लेना है। तो सबसे पहला तरीका क्या है आपको ये मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहला तरीका है आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। आप मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपकी मोबाइल की सेटिंग्स जो है ये ओपन हो जाएगी। आप ओपन करने के बाद आपको क्या करना होगा, स्क्रॉल डाउन करना है, देन आपको यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन ढूंढ लेना है। अब देखो ये ऐप्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है ना, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे इस तरीके से ऐप्स बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना होगा, सी ऑल ऐप्स के यहाँ पे ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपके जितने भी सारे मोबाइल के एप्लीकेशंस रहेंगे सारे के सारे यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर ऊपर जो है सर्च करना है google play सर्विस। तो सबसे पहले आपको google play सर्विस को यहाँ पे सर्च करना है और यहाँ पे google play सर्विस आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऑल सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको जो है स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्लियर कैच करना है अपने google play सर्विस की एप्लीकेशंस को। उसके बाद मैनेज स्पेस के ऑप्शंस पे क्लिक करके आपको यहाँ पे अपनी google play सर्विस का स्टोरेज क्लियर ऑल डाटा कर देना है इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है, फिर से बैक करना है। अब आपको यहाँ पर जो है ऑल ऐप्स में ही play store ऐप को ढूंढ लेना है। तो सिंपल है, play store ऐप आप यहाँ पे ऊपर सर्च कर दो, देन आपको डेफिनेटली मिल जाएगा play store का एप्लीकेशन। तो play store ऐप को ओपन करना है। आप यहाँ पे अगर आप यहाँ पे play store ऐप को यहाँ पे इस तरीके से ओपन नहीं कर पाते हो, मतलब आपको समझ नहीं आता है यहाँ तक सेटिंग में पहुँचने के लिए, तो सिंपल है और सबसे आसान तरीका बता देता हूँ। उसके लिए आपको अपने play store के एप्लीकेशन को इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करना है एक सेकेंड तक। उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से ऐप इन्फो का एक इस तरीके से आइकन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप क्लिक करते ही यहाँ पे आप पहुँच जाओगे ऐप इन्फो में। आप उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, देखो यहाँ पे इस तरीके से आपका इंटरफेस ओपन हो जाता है play store का भी। आपको यहाँ पे स्टोरेज एंड कैच के ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद क्लियर कैच करना है, उसके बाद क्लियर स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपने play store के एप्लीकेशन को भी इस तरीके से क्लियर कैच क्लियर डाटा कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो अपने मोबाइल को जो यहाँ पे जो है लॉन्ग प्रेस करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे रीस्टार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, अपने मोबाइल को यहाँ पर रीस्टार्ट कर देना है।
अब फ्रेंड्स जैसे ही यहाँ पे आप ये जो है दो तरीके करोगे, जो मैंने दो आपको स्टेप बताई है, जो कि एक है सेटिंग्स का, उसके बाद फ्रेंड्स एक है अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करने का पावर बटन प्रेस करके। तो उसके बाद देखो आपका मोबाइल जैसे ही यहाँ पे ये ऑन हो जाएगा तो उसके बाद आप डायरेक्ट मैं आपको play store एप्लीकेशंस को ओपन करके दिखा देता हूँ एंड देख लेना मेरा play store application direct open हो जाएगा और मुझे यहाँ पे फ्रेंड्स कोई भी प्रॉब्लम जो है देखने को नहीं मिलेगी और मैं आराम से बिल्कुल आसानी से कोई भी एप्लीकेशन को play store से डाउनलोड कर पाऊँगा पहले की तरह और यहाँ पे मैं उसको अपडेट भी कर पाऊँगा play store को एप्लीकेशन में, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे मेरा ये play store open हो रहा है, मतलब मोबाइल ओपन हो रहा है। तो तब तक के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेट कर देता हूँ। अगर आपको दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देख सकते हो हमारा मोबाइल अनलॉक हो चुका है, यहाँ पे मतलब ओपन हो चुका है। एंड यहाँ पे मैं अपने मोबाइल का लॉक दे देता हूँ एंड देखो यहाँ पे मेरा पूरी तरीके से यहाँ पे मेरा मोबाइल भी ओपन हो चुका है। आप मोबाइल ओपन हो जाने के बाद आप देखो यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है एंड अपने मोबाइल को यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे आपका थोड़ा सा वेट करने के बाद आपको आपको अपना play store ऐप को ओपन करना है। आप play store ऐप ओपन करने के बाद तुरंत आपका play store ऐप ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप जो है play store ऐप का यूज़ कर पाओगे और पहले की तरह आप यहाँ पे कोई भी गेम्स ऐप को डाउनलोड कर पाओगे, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। और एक और चीज़ बता देता हूँ आपको, यहाँ पे सेटिंग्स में जाना है एंड यहाँ पर आपको जो है सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको इस तरीके से यहाँ पे परचेस वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आपको फ्रिक्वेंसी और यहाँ पे इस तरीके से आपको ये जो ऑप्शन देखने को मिलेंगे इसको आपको नेवर करके रख देना है। तो इस तरीके से आपको करने के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आराम से play store एप्लीकेशन का यूज़ कर पाओगे, आपका play store एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। Thanks for watching the video, मिलते हैं नए वीडियो के साथ।